हेलो दोस्तों मैं हूँ आपका स्क्रिप्ट दोस्ट चेतनुन्याल और स्वागत करता हूँ आपका ऑनलाइन पाटशाला के इस पटकथा प्रवचन यानि स्क्रीन टेट टुटोरियल में और आज का हमारा टॉपिक है नेगेटिव केरेक्टर आर्क तो ज्यादा टाइम ना करते हुए आईए अपना वीडियो शुरू करते हैं और सीखते हैं और टुक्रिएट अ नेगेटिव केरेक्टर आर्क तो नेगेटिव केरेक्टर आर्क को एक्स्प्लेइन करने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कि अगर इससे जुड़े पहले वीडियो आप देखना चाहते हैं हमारी केरेक्टर आर्क सीरीज के तो उसके लिए आप आई बटन प्ले क्लिक कर सकते हैं या नीचे लिखे डिस् करेक्टर आर्क के बारे में कपि अच्छे से एक्सप्लेइन किया हूआ है अब आते हैं अपने टौिक लिए अधिक करेक्टर आर्क के बादेन मैं कुछ फिल्मों के एक्जमित के थूओ आपको explain करता हूँ कि प Conjas character arc होता क्या है सबसे पहले तो एक definition के तौर पर अगर हम देखें तो negative character arc का मतलब यह है कि हमारा character कहानी के शुरुवात में positive है positive thoughts है या वो खुद एक positive इंसान है लेकिन कहानी खत्म होते होते वो एक negative इंसान में तबदील हो जाता है या वो कुछ negative values को अपना लेता है अब वो अपनाता क्यूं है उसकी बी अगलग वज़े होती है कभी वो society से परिशान होता है या कभी उसके साथ sudden कुछ situation ऐसी हो जाती है जिस वज़े से उसे वो negative values अपना नहीं पड़ती है यह क्या होता है कैसे होता है इसको detail में समझाता हूं मैं अपने film examples के थूँ तो हम start करते हैं सबसे पहला example मैं दूँगा negative character art में हमारी film नायक का जी हाँ नायक आनिल कपूर की वो film जो एक channel की क्रिपा से हमारे लिए cult classic बन चुकी है इतनी बार आ चुकी है वो उस channel positive है अगर उसने किसी को मारा भी तो वो एक गंदा इंसान था वो एक गलत इंसान था यहां पर मैं कहना चाहूंगा कि पहले हम उस journey को देख लेते हैं फिर मैं explain करूंगा कि किस तरीके से यह एक negative arc का example बनती है तो हमारी कहानी में शुरुवात होती है हमारे नायक से जो कि सीधा साधा press reporter है और आम तोर पर नॉर्मल लाइफ में भी वो एक अच्छा इंसान है rules के हिसाप से चलने वाला अपने tax pay करने वाला सारा rule regulation traffic वगरा rules सब मानने वाला और ये वंदा एक इमानदार journalist है या कए media reporter है अब problem वहाँ आती है जब ये media reporter एक corrupt politician जो की एक state का chief minister भी है उसका interview लेता है जिसकी सच्चाई वो जानता है और उसकी सच्चाई एक recording के थूद जनता के सामने भी लेकर आता है अब यहाँ पे corrupt politician अपने कुरसी बचाने के लिए उस पर ही challenge भेग देता है और journalist को ये challenge देता है कि भाई तुम मेरी कुरसी पर बैटके देखो कि कितने tensions जहेलनी पड़ती है कितने सारे फैसले लेने पड़ते हैं तब तुम्हें पता चलेगा तब तुम ये जो गलत इल्जाम मुझ पर लगा रहे हो तब तुम्हें पता चलेगा कि इनकी भी अपनी वज़े होती पहले तो हमारा journalist ये फैसला लेने से बचने की कोशिश करता है लेकिन जब देखता है कि जनता चाहती है कि वो ये फैसला ले politician का challenge accept करें तो ये challenge accept कर लेता है एक दिन के लिए उसे state का chief minister भी बना दिया जाता है लेकिन तब वो देखता है कि पूरा का पूरा system ही corrupt है सिर्फ वो उपर बैठा chief minister politician करप नहीं है उसके नीचे बैठे bureaucrats फिर उनके नीचे बैठे उनके subordinates और विल्कुल basic level पे नीचे बैठे दलाल वगरा सब नीचे तक ऊपर से लेके नीचे तक सब corrupt हो चुके हैं जब वो system में इतनी corruption देखता है इतनी सारी परेशानिया देखता है कहीं न कहीं उसका दिमाद अपने beliefs को छोड़ने लगता है जो यह समझे रहता है कि हाई याद दुनिया अच्छी है लोग अच्छे हैं सबको अच्छे तरीके से रहना चाहिए उसे समझ में आता है कि नहीं system हमारा इस हद तक corrupt हो चुका है कि इमानदार इंसान को इमानदारी से लड़ने के लिए भी मौका नहीं मिलेगा वो system बदलने की कोशिश करता है चुनाव लड़ता है चुनाव जीत भी जाता है और finally वो मुख्यमंतरी बन जाता है लेकिन मुख्यमंतरी बनने से पहले उसे इतने challenges जहलने पड़ते हैं उसकी जान पर हमला होता है उसके घर वालों पर हमला किया जाता है उसके घर को तोड़ दिया जाता है सारी problems को दरकिनार करके भी वो बन्दा अपने काम को priority देता है और इमानदारी से अपना काम करने की कोशिश करता है लेकिन फिर भी वो आसपास देखता रहता है कि नहीं सिस्टम उसे इमानदारी से काम नहीं करने देगा अगर उसे सिस्टम को बदलना है सिस्टम की स्कीचड को साफ करना है उस्कीचड को साफ करने के लिए कहीं न कहीं उसके हाथ भी गंदे होंगे और ये चीज रिफलेक्ट होती है फिल्म के फाइनल सीन में जहां हमारा लीग केरेक्टर अपने उसूलों को छोड़ते हुए अपने आदर्शो को छोड़ते हुए खुद को ही गोली मरवा देता है और फिर वो गन उस एक्स चीफ मिनिस्टर के हाथ में फेक देता है उसके गार्ड़ आते हैं और जैसे ही वो गन एक्स चीफ मिनिस्टर के हाथ में देखते हैं और अपने चीफ मिनिस्टर को घायल देखते हैं वो एक्स चीफ मेंस्टर गोगोलियों से भून देते हैं अब यहां देखिए एक केरेक्टर जो कहानी के शुरुआत में एकदम इमानदार एकदम सीधी सची राह पे चलने वाला कहानी का end होते होते एक चालाक politician में तबदील हो चुका होता है और इसका सबसे बड़ा प्रूफ वो ये बात खुद अपने सेक्रेटरी से कबूल करता है कि आखिरकार आप लोगों ने मिलके मुझे politician बना ही दिया अब जाहर तोर पर सेक्रेटरी उसकी बात सुनता है समझ भी जाता है कि हाँ इसने ही मतलब game खेल कर ये ex minister को मरवाया है लेकिन तब वो उसे सान्पना देता है कि नहीं नहीं आपने मतलब एक गलत इंसान को मारने के लिए मतलब ये गलत साजिश रची है इसलिए आप खुद को बिलकुल भी दोश मत दीजिए तो हम कह सकते हैं कि उसके इस action को justify किया गया लेकिन जब हम character journey के तौर पे देखते हैं character arc के तौर पे देखते हैं तो हाँ वो इनसान बदल चुका है जो इमानदार था कभी किसी को चोट पहुँचाने के बारे में सोच भी नहीं सकता था आज वो किसी को मरवाने के लिए एक साजिश भी कर सकता है इतना वो capable हो चुका है तो इसे हम कहते हैं negative character arc का example और इसको थोड़ा अगर हम और गहराई में देखें तो इसे हम कहेंगे negative character arc because of disillusionment जहां आपको society से ही शिकायत हो गई कि नई यार मैं अच्छा इंसान हूँ लेकिन ये society मुझे अच्छा इंसान रहने ही नहीं देगी इस society में इतना corruption है इस politics में इतना corruption है कि अगर मुझे इस corruption को साफ करना है तो कहीं न कहीं मुझे भी वो political game playing सीखनी पड़ेगी तो हमारा सीधा सच्चा character कहानी की पूरी जर्नी के दौरान finally disillusion होकर इस corrupt system से परेशान होकर फैसला करता है कि मैं अपने belief system को अपने value system को बदलूँगा और अब सीधा सच्चा आदमी बनकर इस खराब politician से टक्कर नहीं लूँगा बल्कि इसी के level पे जाकर एक चालाक politician बनकर ही इस बुराई को जड़ से खत्म करूँगा तो इसी लिए मैंने कहा कि हम negative character arc में नायक का example लेंगे जहां हमारा character कहानी के शुरुवात में एक इमानदार था लेकिन कहानी के अंत में change होकर एक चालाक politician बन चुका है अब इसी example को थोड़ा और आगे बढ़ाते हुए मैं एक और film का example देना चाहूँगा और वो थी हमारे बहुत ही अच्छे actor है मनोज वाजपई उनकी एक बहुत ही चर्चित फिल्म रही है शूल बहुत जालोगों ने नहीं देखी लेकिन खासकर जो हमारी फिल्म लाइन के लोग है खास तोर पर जो अच्छी फिल्मों को मतलब जानते हैं समझते हैं उनके पास जरूर उनको जरूर यह एसास होगा कि शूल कितनी बढ़ी है फिल्म थी उस फिल्म का एक और मैं एक्जम्पल दूँगा इसी नेगेटिव करेक्टर आर्क के तौर पर अगें अगर आपको शूल याद हो या आपने नहीं भी देखी हो तो मैं सीधी साइड इलाइन में बता देता हूँ एक इमांदार पुलिस इंस्पेक्टर जिसकी पोस्टिंग होती है बिहार में जो हर तरीके से सही काम करना चाता है रूल बुक के हिसाप से चलना चाता है सीधा सीधा अपना काम करना चाता है जो सही है जो गलत है उसको सजा मिले उसको पकड़ा जाए अब अगें वही पॉलिटिक्स राज खराब पॉलिटिशन उसकी लाइफ में एंटर होता है और वहां से उसकी जिंदगी में गड़बड़ी यानी शुरू हो जाती है वहां यह corruption उसके against काम कर रहा है वो उस corruption से लड़ने की कोशिश करता है लोगों को गिरफतार करता है जो politician के corrupt लोग होते हैं उन्हें jail में डालता है लेकिन politicians अपने connections का use करके उन लोगों को छुड़ा लेते हैं और मुसीबते उल्टा पुलिस वाले पर ही बढ़ने लगती हैं उससे ही सवाल किये जाते हैं कि politician को क्यों question किया जा रहा है उसकी गलत चीजों को क्यों रोका जा रहा है तो हमारा ये सीधा साधा पुलिस इंस्पेक्टर इन बातों से परेशान होने लगता है उस पर जुल्म इस कदर बढ़ने लगते हैं कि finally उसकी पत्नी तंग आकर जहर खा लेती है जब इस कदर personal और professional level पे हमारा पुलिस वाला तूट जाता है तब वो एक फैसला लेता है कि ये system, ये corrupt system खराब हो चुका है, सड़ चुका है और मैं इसे जड़ से खत्म करके रहूँगा यहाँ पर वो decision लेता है गन लेता है, politician के पास जाता है विधान सभा के सत्र में विधान सभा again हमारे देश की लोगतान त्रिक जो प्रणाली है, उसका एक इस्तंब है, एक चिन है और वहाँ पर जाकर वो एक भाशर देता है कि किस तरह ये system corrupt बन चुका है और इसी लिए इस इमानदार police officer को आज ये फैसला लेना पड़ रहा है कि वो कानून अपने हाथों में लेकर एक गलत चीज करने जा रहा है और ये कहते हुए वो उस corrupt politician को गोली मार देता है तो again आपने देखा कि यहां हमारा एक इमानदार character कहानी शुरू होने पर जो rule के हिसाब से चलने वाला रूल फॉलो करने वाला अपनी ड्यूटी को अच्छी तरह से निभाने वाला था वो कहानी के अंत तक आते आते उन्ही रूल्स को तोड़ देता है भले ही वो एक उसे हम justification दे सकते हैं कि उसने सही किया उस corrupt politician को मार दिया लेकिन ध्यान में रखने की बात यह है कि जिन values को लेके हमारा character चला था कहानी के अंत तक आते आते उसने वो values को दरकिनार कर दिया और कुछ negative value ले ली जो शायद कहानी की शुरुवात में वो कभी भी accept नहीं करता कहानी की शुरुवात में अगर किसी और police वाले ने ऐसा कदम उठाया होता तो वो उसे सदा देने के वकालत करता है हलांकि ये end में भी कहता है कि उसे सदा मिलनी चाहिए लेकिन जब बात आती है कानून को अपने हाथ में लेने की तो उसकी values उसकी ideologies change हो चुकी है तो कहानी के शुरुवात में जो उसकी ideology थी कहानी के अंग तक आते आते वो change हो चुकी है तो again ये एक example है negative character arc का अब ये जो दो example मैंने आपको बताए सबसे पहला नायक और दूसरा शूर इसमें जो negative arc है वो है negative character arc because of disillusionment जहाँ एक सीधा साधा इंसान इस बात से परेशान हो गया कि यार ये system करब है उस system से उसका भरोसा उड़ गया और फिर end में जाकर उसने फैसला लिया लेकिन हमेशा negative character arc disillusionment की वज़े से नहीं होता कभी कभी कुछ sudden situation ऐसी हो जाती है जिसकी वज़े से वो इंसान ये फैसला लेता है और इसका एक example दूंगा मैं आपको एक संजजदत की बहुती hit film रही हमारे मुन्ना भाई की वास्तव वास्तव अगर आपको याद हो तो उसमें संजजदत एक सीधा जादा वड़ा पाव का ठेला लगाने वाला एक नॉर्मल मेहनत मजदूरी करके खाने वाला छोटे से परिवार के साथ खुश रहने वाला आदमी है अब वो मेहनत मजदूरी करता है बेचारा लेकिन उसी दौरान उसकी लड़ाई हो जाती है गुंडों के गुरुप से जो उस पर फाल्तू में जूटे जूटे इल्साम लगाकर उससे लड़ाई करते हैं उसके साथ मार पीट करते हैं अब वो पहले बेचारा इमानदार इंसान किसी तरह माफी उनसे मांगता है अपना ठेला बचाने की कोशिश करता है लेकिन वो गुंडे इस पर भी राजी नहीं होते और उसे जान से मारने की कोशिश करते हैं अब ये देखिए यहाँ पे अगर शायद उसे मौका मिलता तो वो हाथ जोड़कर चीजों से निकलने की कोशिश करता और वो कर भी रहाता लेकिन अब बात आ गई सडन जान पे की एक सडन मुमेंट आ गया अब इसी में आपको फैसला लेना है या तो आर या तो पार और वो फैसला लेता है अपनी जान बचाने का और उसकी जान बचाने का सिर्फ एकी तरीका है कि वो सामने वाले को मार दे अब जो वो सामने वाले को मार देता है, फिर भी उसे लगता है कि मुझसे गलती हो गई, मैं ये मतलब नहीं करना चाहता था, लेकिन अब उन गुंडों के साथ ही उसे ढूंड रहे हैं, और वो जहां भी मिला उसे जान से मार देंगा, तो वो अपनी जान बचाने के लिए द भागता है, लोगों को मारता है, और मारते मारते फिर खुद वो एक डॉन में तबदील होता जाता है, और डॉन में तबदील होने के बाद फिर उसको ये आ जाता है कि भाई, अब ये मेरी लाइफ है, मैं इतने सारे मर्टर कर चुका हूँ, मुझे माफी तो नहीं मिलने वाली तो बेटर है कि मैं इसी लाइफ को accept कर लूँ और आगे बढ़ू और इसी लाइफ में खुश रहूँ अब वो डॉन बन जाता है लोग उससे डरने लगते हैं उसकी डर के मारे उसकी इज़त भी करने लगते हैं उसको पावर का एहसास देने लगती है और यह पावर ल से जाधा बढ़ जाती है तो पोलिस उसका एंकाउंटर कर देती है अब इस कहानी में शुरुवात में कोई डिसिलूजनमेंट नहीं था वो अपना काम कर रहा था उसको पता था सिस्टम हाँ खराब है तो ठीक है लेकिन अपना काम मेरा चलता है मैं छोटा सा ठेला लगा के खुश हूँ लेकिन एक सड़न शॉक जो उसको उसके कमफर्ट जोन से बाहर निकाल देता है वो उसको उस अब वो फैसला ले लेता है उसके बाद अपनी जान बचाने के लिए और पून करता है और धीरे धीरे वो उस रास्ते पर बढ़ता चला जाता है तो अगें यह एक और एक्जम्पल हुआ नेगेटिव केरेक्टर आर्क का जिसमें कोई सडन सिचुएशन ने ऐसी कॉंपलेक्सिटी पैदा की कि हमारे केरेक्टर को अपनी वेल्यूज छोड़के वो नेगेटिव वेल्यूज एडॉप्ट करनी पड़ी और कहानी के आखिर में वो एक नेगेटिव केरेक्टर बन यह हमारे तीन एक्जम्पल्स के थूप आपको काफी डीटेल में समझा गया होगा कि नेगेटिव केरेक्टर आर्क होता क्या है अब मैं आपसे यही कहूंगा कि आप कुछ ऐसी फिल्में देखिए कुछ ऐसी फिल्में सेलेक्ट कीजिए जिसमें ऐसा केरेक्टर हो जो इसा केरेक्टर खुद लिखना चाह रहे हैं जो नेगेटिव करेक्टर आर्क का एक्जम्पल है तो इन एक्जम्पल्स को देखने से आपको बहुत जादा मदद मिलेगी टेक्निकल लेवल पर उसे समझने में कि अगर मैं इस नेगेटिव करेक्टर आरक को इन instructions को follow करते हैं इन technical guidelines को follow करते हैं तो negative character arc से जुड़ा जो भी आपका screenplay होगा उसमें एक अच्छा result आपको देखने को मिलेगा तो दोस्तों ये था हमारा negative character arc का video I hope आप लोगों को ये पसंद आया हो character arc की हमारी series में अब अगला आने वाला video जो होगा हमारा वो होगा आखरी flat character arc positive character arc और negative character arc आप देखी चुके हैं अब जो हम next देखेंगे वो होगा flat character arc तो अगर ये video आपको useful लगा हो इसे please share कीजिए और subscribe कीजिए हमारे पाटशाला चैनल को मिलते हैं अगले episode में